मुसलमानों के मुद्दे पर देश में मचा घमासान, इस बीच Naseem Bano को मिला बड़ा सम्मान। कौन है Naseem Bano जिसने यूपी का बढ़ाया मान? खुद सीएम योगी ने भी की Naseem Bano की तारीफ। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। कभी देश के पूर्व प्रधानमंत्री Manmohan Singh ने बयान दिया था, हमें यह सुनिश्चित करने के लिए नई योजनाएं तैयार करनी होंगी कि अल्पसंख्यक, विशेष रूप से Muslim अल्पसंख्यकों को विकास का फल समान रूप से साझा करने का अधिकार हो। उनका पहला दावा होना चाहिए संसाधनों पर। साल 2006 में दिए गए पूर्व PM Manmohan Singh के इस बयान को लेकर एक बार फिर देश में जहां बवाल मचा हुआ है, तो वहीं इसी बीच सीएम योगी ने भी इस मुद्दे पर तगड़ा बयान देकर Congress के Muslim एजेंडे की हवा निकाल कर रख दी।
जब Congress का ये परिवार सुपर PM बना हुआ था, डॉक्टर Manmohan Singh जी देश के प्रधानमंत्री थे, उन्होंने किसके इशारे पर कहा था कि देश के संसाधनों पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। आप देश को मुसलमान और गैर मुसलमान के नाम पर, अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक के नाम पर बांटना चाहते हैं।
एक तरफ जहां Congress देश के संसाधनों पर मुसलमानों का पहला हक मानती है, तो वहीं दूसरी तरफ Modi और योगी सिर्फ मुसलमानों या हिंदुओं की बात नहीं करते, उनकी सरकार की नीतियां भी सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के नारे पर चलती हैं। अगर वाकई Modi सरकार Muslim विरोधी होती तो यूपी की Naseem Bano को देश के चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Padma Shri से नवाजा नहीं जाता। अगर वाकई सीएम योगी या उनकी सरकार Muslim विरोधी होती तो Naseem Bano को Padma Shri से नवाजे जाने पर खुद सीएम योगी डंके की चोट पर उनकी तारीफ नहीं करते। राजधानी दिल्ली में स्थित राष्ट्रपति भवन में जब खुद देश की सर्वोच्च नागरिक राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के रहने वाली Naseem Bano को Padma Shri सम्मान से नवाज रही थी, तो कुछ इसी तरह से पूरा राष्ट्रपति भवन तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। यहां तक कि खुद PM Modi ने खड़े होकर उन्हें प्रणाम किया। तो वहीं दूसरी तरफ जिस यूपी में Naseem Bano आती हैं, उस यूपी की कमान संभाल रहे सीएम Yogi Adityanath ने भी Naseem Bano के हुनर को सलाम किया और खुद उनके वीडियो को अपने व्यक्तिगत एक्स हैंडल पर पोस्ट करते हुए लिखा।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा नई दिल्ली में प्रतिष्ठित पद्म पुरस्कार 2024 के अंतर्गत Padma Shri सम्मान से विभूषित होने पर श्रीमती Naseem Bano जी को हार्दिक बधाई। चिकनकारी वस्त्र कला और वैश्विक स्तर पर बढ़ावा देने हेतु आपके द्वारा किए गए प्रयास अभिनंदनीय है। आपने उत्तर प्रदेश के हुनर को नई पहचान दिलाई है। Naseem Bano को बधाई देते वक्त सीएम योगी ने यह नहीं सोचा कि वो Hindu हैं या फिर मुसलमान हैं। उन्हें भारत के नागरिक के तौर पर देखा और उनकी कला की तारीफ भी की। लेकिन इसके बावजूद विपक्ष योगी को Muslim विरोधी बताने में कोई कसर नहीं छोड़ता। कौन है Naseem Bano? सीएम योगी ने जिस Naseem Bano के हुनर को सलाम ठोका है, उनके बारे में आपको बता देते हैं। Naseem Bano लखनऊ के ठाकुरगंज इलाके की रहने वाली हैं। नेपियर रोड कॉलोनी पार्ट 2 में Naseem Bano अपने पति और दो बच्चों के साथ रहती हैं। उनका पूरा परिवार पिछले 45 सालों से अपने पुश्तैनी काम चिकनकारी में लगा है। Naseem Bano ने चिकनकारी का यह हुनर अपने पिता हसन मिर्जा से सीखा था, जिन्हें 1969 में तत्कालीन केंद्र सरकार की ओर से अनोखी चिकनकारी को लेकर राष्ट्रीय पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है। और अब अपने पिता के नक्शे कदम पर चल रही 62 साल की Naseem Bano इस कला को आगे बढ़ा रही हैं। इस खास चिकनकारी के बारे में Naseem Bano बताती हैं, इस अनोखी चिकनकारी का इजाद मेरे पिता ने किया था, जिसकी खासियत ये होती है कि कढ़ाई करने पर कपड़े के नीचे के टाके नजर नहीं आते। एक कुर्ता बनाने में करीब 2.5 से 3 महीने का वक्त लग जाता है। ये इतना बारीक काम होता है जिसमें मेहनत बहुत ज्यादा लगती है।
ये हम हाथ की एम्ब्रॉयडरी, चिकन एम्ब्रॉयडरी काम करते हैं, उसी पर मिलता है जिसमें हमने अनोखी चिकन का काम किया है। ये जो कपड़े के ऊपर ऊपर कढ़ाई करते हैं और कपड़े के नीचे टाके नहीं आते कढ़ाई के, और बहुत बारीक सुपर फाइन एम्ब्रॉयडरी, पूरे सब चिकन के टाके होते हैं उसमें, और इसी पर हमें ये Padma Shri Award मिल रहा है। असल में ये कला अनोखी चिकन की कला है। ये कला हमारे पापा मतलब श्री हसन मिर्जा स्वर्गीय ने ईजाद करी थी, तो उनको इसे नेशनल Award मिला था सन 1969 में, ये डॉक्टर जाकिर हुसैन से। तो हम लोग उस टाइम बहुत छोटे थे, स्कूल पढ़ते थे। फिर हमारे पापा मम्मी ने हम लोग को स्कूल भी पढ़ाई कराई और ये एम्ब्रॉयडरी भी बचपन से सिखाई, बहुत छोटे थे, जैसे 10-11 साल की उम्र से। हाँ, हम सीखते रहे। फिर 13 साल की उम्र से हम काम करने लगे, शुरू किया था हमने काम करना चिकन एम्ब्रॉयडरी। फिर उसी में मतलब बहुत जब फाइन बारीक काम करने लगते हैं, फिर अनोखी चिकन काम कर पाते हैं कि मतलब कपड़े के ऊपर ऊपर कढ़ाई करते हैं और नीचे टाके नहीं आते। हमारे दो भाई हैं, गुलाम अब्बास, वो भी करते हैं, वो भी अनोखी चिकन काम करते हैं और प्रोडक्शन भी उनका यही है। और छोटा उससे छोटा भाई है मतलब मेहंदी अब्बास मुंदराजा, तो वो भी यही काम करता है।
Modi राज में Padma Shri Award से सम्मानित किए जाने पर Naseem Bano ने दिल से उनका धन्यवाद भी दिया और बताया, ये Award मिलने से मैं बहुत खुश हूं और मेरा परिवार भी बहुत खुश है। ये मेरा 10वां Award है।
हाँ बिल्कुल धन्यवाद करेंगे। हमें बहुत खुशी है इस बात की, हमारे परिवार को, हमारे हस्बैंड को, हमारे बच्चों को, हमारे मतलब दो बच्चों को भी हमने अपना ये हुनर सिखाया है, चिकनकारी, अनोखी चिकन। और एक बेटे को मैं मोहम्मद शानू को स्टेट Award भी मिला है और दोनों बच्चों में पढ़ाई भी की है, वो भी सीखा है। और हम ये चाहते हैं कि हमें मतलब वैसे ये 10वां Award मिल रहा है, इसके पहले हमें और भी Award मिले हैं, जैसे नेशनल Award और अभी 2022 में शिल्प गुरु Award मिला था।
बात यही खत्म नहीं होती, Naseem Bano को ये कला सिखाने के लिए विदेशों में भी बुलाया जाता है। वो अब तक America, Chile, New York, Canada जैसे देशों में जाकर लोगों को ट्रेनिंग दे चुकी हैं। अनोखी चिकनकारी की कला को आगे बढ़ाने में लगी Naseem Bano को Padma Shri से पहले भी कई सम्मानों से नवाजा जा चुका है। 1985 और 1988 में तत्कालीन राष्ट्रपति आर वेंकटरमन ने उन्हें सम्मानित किया था, जबकि साल 2019 में तत्कालीन उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू की ओर से उनके काम को सम्मानित किया गया था और अब Modi राज में Padma Shri सम्मान से उन्हें नवाजा गया, जिसकी तारीफ खुद सीएम योगी ने भी कर दी। बहरहाल इस पूरे मामले पर आपका क्या कुछ कहना है, अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही Modi सरकार ने बिना भेदभाव के किस तरह से लोगों तक योजनाओं का लाभ पहुंचाया है, आइए आपको सीएम योगी की जुबान से सुनवाते हैं।
देखिए, गरीबी हटाओ, ये 1970 के दशक में Congress ने नारा देश को दिया। गरीबी कभी हट नहीं पाई। Congress 6 दशक तक इस देश के अंदर, 6 दशक से अधिक समय तक उन्होंने देश के अंदर शासन किया और इन 6 दशक से अधिक समय तक दादी से लेकर के पोते तक उसी नारे को लगा करके देश की जनता की आंखों में धूल झोंकने का कार्य कर रहे हैं। सही मायने में अगर देखा जाए तो गरीबी हटाने और गरीब कल्याणकारी योजनाओं को ईमानदारी से प्रत्येक तबके को चेहरा देख करके नहीं, ईमानदारी के साथ बिना भेदभाव के हर व्यक्ति तक शासन की योजनाओं को, गरीब कल्याणकारी योजनाओं को जनधन अकाउंट से हो, फ्री राशन की सुविधा हो, 5 लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा का कवर हो, हर घर में शौचालय बनाने का हो, हर घर में नल देने का हो, या फिर 4 करोड़ परिवारों को मकान देने का हो। अगर आप देखेंगे एक लंबी श्रृंखला है ये। 80 करोड़ लोग 4 वर्ष से लगातार फ्री में राशन की सुविधा का लाभ प्राप्त कर रहे हैं। 50 करोड़ घरों को, 50 करोड़ लोगों को, गरीब परिवारों को जनधन अकाउंट खोले गए। यानी आजादी के 70 वर्षों तक देश के अंदर सबसे अधिक समय तक Congress और उसके सहयोगी दलों ने शासन किया, लेकिन ताजुब 50 करोड़ परिवार ऐसे थे जिनके पास अपने अकाउंट नहीं थे। 4 करोड़ से अधिक परिवार ऐसे थे जिनके पास अपना आवास नहीं था। 60 करोड़ परिवार ऐसे थे जिनके पास उपचार के लिए संसाधन नहीं थे, दवा के लिए पैसा नहीं था। 2.5 करोड़ परिवार ऐसे थे जिनके घर में बिजली नहीं जल पाई थी आजादी के बाद भी। 10 करोड़ से अधिक परिवार ऐसे थे जिनके पास रसोई का गैस के कनेक्शन नहीं थे। इतने लोग अगर Congress के कुशासन के कारण देश के अंदर वंचित थे तो इसका दोषी कोई और नहीं, Congress और उसके साथ के सहयोगी हैं, उसके पार्टनर हैं, जिन्होंने देश की जनता जनार्दन को बदहाल रखा, नारा देते रहे। और इनके समय में जब Congress का ये परिवार सुपर PM बना हुआ था, डॉक्टर Manmohan Singh जी देश के प्रधानमंत्री थे, उन्होंने किसके इशारे पर कहा था कि देश के संसाधनों पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। आप देश को मुसलमान और गैर मुसलमान के नाम पर, अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक के नाम पर बांटना चाहते हैं। यह देश 1947 में एक विभाजन की त्रासदी को देखा है और तो इस देश को आभार व्यक्त करना चाहिए प्रधानमंत्री Modi जी का, जिनके कारण पिछले 10 वर्ष में 25 करोड़ लोग गरीबी रेखा से उभरे हैं, खुशहाल जीवन जी रहे हैं। 80 करोड़ लोगों को फ्री में राशन की सुविधा का लाभ प्राप्त हो रहा है। 60 करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत में 5 लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा का कवर मिल रहा है। 50 करोड़ लोगों के जनधन अकाउंट खुल करके दलाली और कमीशनखोरी बंद। 12 करोड़ किसानों को किसान सम्मान निधि का लाभ। 10 करोड़ गरीबों के घर में उज्ज्वला योजना के रसोई गैस के सिलेंडर कनेक्शन पहुंच गए।
4 करोड़ गरीबों के मकान बन गए और अगले 5 वर्ष के लिए 3 करोड़ नए लोगों को मकान देने का आश्वासन भी भारतीय जनता पार्टी ने अपने संकल्प पत्र में किया है। 2.5 करोड़ परिवारों ने जिन्होंने कभी बिजली नहीं देखी थी उनके घरों में बिजली पहुंच गई। हर घर नल की योजना साकार हो रही है। 12 करोड़ गरीबों के शौचालय बन गए। वास्तव में बिना भेदभाव के सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। कभी Modi जी ने यह नहीं कहा कि मैंने किया, उन्होंने कहा तो सबका विश्वास है और सबका प्रयास है। आज भी Modi जी अपने चुनाव भाषण में इस बात को कहते हैं जो सब कुछ मिला है इसका श्रेय मुझे नहीं, जनता जनार्दन को है, क्योंकि जनता जनार्दन ने अपने लोकतांत्रिक अधिकार की कीमत को समझा, अपने वोट को सही जगह दिया तो उसका लाभ सही तरीके से मिल रहा है। लेकिन Congress, समाजवादी पार्टी और इंडी गठबंधन विभाजनकारी राजनीति करके देश के साथ धोखा कर रहा है, गद्दारी कर रहा है। इनको जब भी अवसर मिला इन्होंने राष्ट्रीय हितों की अपूर्णीय क्षति की है और गरीब कल्याणकारी योजनाओं में डकैती डालने का काम किया है।